जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, तीन ग्रह मकर राशि में एक साथ इकट्ठे हो गए हैं आज सुबह से। मकर राशि में शुक्र, शनि और सूर्य, इन तीन ग्रहों का एक साथ होना त्रिग्रही योग का निर्माण कर रहा है, जो कई मायनों में विशेष होने वाला है। क्योंकि मकर राशि जो है वो शनि की राशि है, सूर्य शनि के पिता हैं, लेकिन इन दोनों में शत्रुता की भावना है। ऐसी स्थिति में सूर्य और शनि का एक साथ होना एक ही ग्रह में, मकर राशि में, और साथ में शुक्र का भी वहाँ होना त्रिग्रह योग का निर्माण कर, कर रहा है। अब देखिए, जब तीन ग्रह एक साथ एक ही भाव में मौजूद होते हैं तो त्रिग्रह योग कई तरह से प्रभाव देता है। आपके जीवन के कई सारे अहम बदलाव अब होने वाले हैं। दूसरी तरफ इन तीन ग्रहों की जो युति है ये अलग-अलग तरह के प्रभाव देगी और साथ में कुछ मिक्स भी प्रभाव देगी। लेकिन किस तरह के प्रभाव यहाँ मिलने वाले हैं, मैं बात करने वाली हूँ इस युति के बारे में, तुला राशि और सिंह राशि के बारे में। इन दो राशि वाले लोगों को इन तीन ग्रहों के एक साथ होने से किस तरह के प्रभाव होंगे। शुक्र तुला राशि के स्वामी हैं, सूर्य सिंह राशि के स्वामी हैं। दोनों ही ग्रहों के स्वामी और दोनों ही राशियों के लिए यह योग किस तरह से होगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो देखिए, हम पहले बात करेंगे तुला राशि के बारे में कि तुला राशि के लोगों के लिए यहाँ किस तरह के प्रभाव देखने को मिलेंगे इस त्रिग्रही योग से। तो आपके लिए ये जो समय होगा बहुत उपयुक्त समय कहा जा सकता है। आपकी राशि के स्वामी हैं शुक्रदेव और आपके जो यहाँ तुला राशि के लोगों के लिए चौथे भाव में ये युति हो रही है और ये युति आपके लिए कामयाबी देने वाली होगी। अब यहाँ देखिए, शनि अभी यहाँ है, लेकिन शनि यहाँ 17 जनवरी को राशि बदल जाएँगे। 17 जनवरी को वो कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएँगे। तब यहाँ दो ग्रह एक साथ होंगे, आपकी राशि के स्वामी और साथ में सूर्यदेव। अब ये त्रिग्रह योग की पहले मैं बात करूँ तीन दिनों तक, तो ये जो त्रिग्रह योग है खास तौर से उन लोगों के लिए बहुत अधिक प्रभावशाली है जो लोग रियल एस्टेट के बिजनेस में जुड़े हैं। उनके लिए अब चांदी कटने का समय आ चुका है तुला राशि के लोगों के लिए, क्योंकि ये जो समय है, कई योग होते हैं जो कम समय के लिए बनते हैं लेकिन बहुत पावरफुल बनते हैं। कुछ ऐसे योग होते हैं जो बड़े अच्छे होते हैं और लंबे समय के लिए बनते हैं लेकिन उतने पावरफुल भी नहीं रह पाते हैं। अब ये जो है ये आपको एक शानदार नया घर दिला सकता है या फिर एक नई गाड़ी आप इस दौरान खरीद सकते हैं।
नई गाड़ी, नया घर, यानी लग्जीरियस समय की शुरुआत करने वाला है। तुला राशि के जातकों के लिए चौथे भाव में बना ये त्रिग्रही योग शारीरिक सुख को भी दर्शा रहा है। नौकरी करने वाले जातकों के लिए ये वक्त काफी अच्छा साबित होगा। इस त्रिग्रही योग का जो प्रभाव है वो कई सारे अवसर तुला राशि के लोगों को देगा, कई सारे अवसर। और ये जो अवसर है ना, ये आपके लिए बहुत विशेष भी होने वाले हैं, क्योंकि एक होता है आप नौकरी कर रहे हैं, कुछ अवसरों की तलाश में, या आपके मन में विचार चल रहे हैं कि काश कुछ ऐसा हो जाए कि मेरी नौकरी में ये जो, जो भी आप प्राप्त करना चाहते हैं वो आपको प्राप्त हो जाए। तो ये सारी चीजें आपको प्राप्त होंगी। इन सारी चीजों का प्रभाव आपके लिए बड़ा उत्तम होगा। अब तुला राशि के लोगों के लिए आपकी जो राशि के स्वामी हैं शुक्रदेव, वो आपके लिए बहुत अच्छे योग बना रहे हैं। और जब ये युति बन गई है तो इनका तो होगा ही होगा प्रभाव। आपको क्या होगा, आपने जो पिछले समय में मेहनत की थी उसका फल आपको इस दौरान देखने को मिलेगा। वेतन वृद्धि होने के चांसेस भी बहुत ही ज्यादा बने हुए हैं। और साथ में आ, इसकी जो सूर्य जो आपके यहाँ चौथे भाव में बैठे हुए हैं, इनकी दृष्टि भी रहेगी दसवें भाव पर इस योग के अलावा, जो आपके कार्य क्षेत्र को बहुत बेहतर बनाएगी, आपके कार्य क्षेत्र में बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। तो बहुत ही अच्छा ये समय है, इस समय का आपको लाभ जरूर उठाना चाहिए। ये युति तीन दिन तक है, उसके बाद दो ग्रहों की युति रहेगी जो काफी मजबूत होगी। उसके बाद शुक्र का कहीं जाकर राशि परिवर्तन होगा, लेकिन फिलहाल की हम बात कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा समय आपके लिए रहने वाला है। अब हम बात करेंगे सिंह राशि की। सिंह राशि के लोगों के लिए सूर्य, शुक्र और साथ में शनि, इन तीन ग्रहों का एक साथ एक जगह योग बनाना कुछ चीजों के लिए बहुत पॉजिटिव रिजल्ट देगा और कुछ के लिए आपको बहुत सावधानी भी रखनी होगी। सावधानी क्यों रखनी है और रिजल्ट क्या मिलेंगे, चलिए जानते हैं। तो देखिए, आपके लिए ये जो सूर्य का गोचर है ये छठे भाव में है। छठा भाव रोग, ऋण और शत्रु का होता है। अब लग्नेश का जब छठे भाव में जाना होता है तो ये शुभ नहीं होता आपकी राशि के स्वामी सूर्यदेव का। दूसरा, यहाँ सूर्य अपने पुत्र की राशि, पुत्र के साथ बैठे हैं, शनि के साथ। तो ये त्रिग्रही योग स्वास्थ्य संबंधी परेशानी तो देगा, लेकिन साथ में आपके शत्रुओं पर विजय भी प्राप्त कराएगा। अगर आपके शत्रु थे ना, आप उन पर विजय प्राप्त कर पाएंगे। और ये यहाँ आपके लिए और चीजें अच्छी जो करेगा वो करेगा आपके कार्यक्षेत्र में सकारात्मक रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे, सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेंगे। अगर आप किसी वाद विवाद से गुजर रहे हैं या फिर आप किसी कानूनी मुद्दे से गुजर रहे होता है ना, कोई कानूनी विवाद चल गया, बिना वजह भी कई बार चल जाते हैं, झूठे आरोपों से भी चल जाते हैं, तो आप देखेंगे वो जो आरोप हैं वो खारिज हो जाएंगे, वहां आपको अनुकूल रिजल्ट प्राप्त होंगे।
ये समय सकारात्मक तरीके से देखें तो आपकी कंपनी के लिए बहुत अच्छा है, आप के लिए ये लाभदायक रिजल्ट लेकर आया है। लेकिन साथ में यहाँ जो शनि का जो यहाँ गोचर है छठे भाव में, ये कुछ स्वास्थ्य आपका खराब कर सकता है, स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। और साथ में उन लोगों के लिए भी यहाँ थोड़ा सा परेशान होना हो सकता है जो किसी चिकित्सा के परिणाम से और चिकित्सा के क्षेत्र से जुड़े हैं, तो उनके लिए भी थोड़ा सा ध्यान रखने का समय ये रह सकता है। अब शनि तो यहाँ से चले जाएंगे सत्रह जनवरी को ही, तब आपकी राशि के स्वामी और शुक्र ये दोनों बचेंगे आपके छठे भाव में। अब ये छठे भाव में शुक्र का और साथ में सूर्य का एक साथ होना थोड़े रिजल्टों को जो है वो बदल देगा। स्वास्थ्य आपका ठीक होना शुरू हो जाएगा और आप कलात्मक चीजों की तरफ ज्यादा मुड़ेंगे। छठे भाव में है, छठा भाव प्रतियोगिता का भी होता है। शिक्षा के क्षेत्र में उन बच्चों के लिए जो किसी फैशन डिजाइनिंग का काम करते हैं या फिर आप किसी ऐसी फील्ड से जुड़े हुए हैं, म्यूजिक के फील्ड से, मीडिया के फील्ड से जुड़े हुए हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। या फिर आप मीडिया के क्षेत्र की पढ़ाई कर रहे हैं, उन स्टूडेंट की भी मैं बात कर रही हूँ, तो उनके लिए भी ये जो समय होगा ये काफ़ी अच्छा रहेगा। पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेंगे। और अगर आप उस मुकाम पर हैं जहां आपको जॉब मिलने वाली हो या फिर आपका प्लेसमेंट होने वाला हो, तो उनके लिए ये समय बहुत पावरफुल है। आप एक तो अपने स्वास्थ्य को ठीक रखें और साथ में आप ना शनि के उपाय जरूर करें। शनि के उपाय बहुत अच्छे रहेंगे आपके लिए, या फिर सूर्य के उपाय भी आप कर सकते हैं। रविवार के दिन गुड़ का दान कर सकते हैं, सूर्यदेव को अर्घ्य दे सकते हैं, शनि के उपाय के लिए मजदूर की सेवा कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना।